Hello friend, this is Vertika Goyal again, welcome back to my channel. So friends, आज हम इंग्लिश का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक करने वाले हैं जिसमें से आपके बहुत सारे क्वेश्चन जो है बोर्ड एग्जाम में सॉल्व होने वाले हैं। इससे आप मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन भी सॉल्व कर सकते हैं, अगर एडिटिंग क्वेश्चन आता है तो वो भी सॉल्व कर सकते हैं, ओमिटिंग वाले क्वेश्चन भी सॉल्व कर सकते हैं और फिलअप्स वाले क्वेश्चन भी सॉल्व कर सकते हैं। क्योंकि अब CBSE ने अपना बोर्ड एग्जाम का पैटर्न जो है चेंज कर दिया है। हमने लास्ट एग्जाम में IT के एग्जाम में भी देखा था कि उसमें मल्टीपल क्वेश्चन जो है MCQs डाले थे और फिल इन the blanks डाले थे। तो ये जो सीरीज़ है कंजक्शंस और articles पर बेस्ड है, स्पेशली एग्जाम स्पेशल पर ये वीडियो है ताकि आप लोग किसी भी टाइप का क्वेश्चन जो है सॉल्व कर लें। सो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं कंजक्शंस पर। राइट, कंजक्शंस को एक बार देख लेते हैं। कंजक्शंस क्या होते हैं? They are the group of words जो कि दो सेंटेंस को, दो वर्ड्स को, दो क्लॉजेस को या दो फ्रेज को आपस में कनेक्ट करता है, उसको कंजक्शन कहा जाता है। इसके कुछ examples देख लेते हैं ताकि आपको अच्छे से क्लियर हो कि कंजक्शन क्या होते हैं। And, as well as, along with, in addition to, rather than, either or, neither or। तो ये कुछ कंजक्शंस के एग्जाम्पल हैं। तो मैं आपको कॉमन सॉल्यूशंस बताऊंगी, कॉमन एरर बताऊंगी जो एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, क्योंकि हम ज़्यादा डिटेल में नहीं पढ़ेंगे, एग्जाम पर्पज से पढ़ेंगे। तो इसमें जो रूल 1 है वो कुछ कंजक्शंस के लिए, पर्टिकुलर कंजक्शंस के लिए, जैसे and, both and, as well as, not only but also। तो यहाँ पे आप क्या ध्यान रखेंगे कि जहाँ पर बोथ आएगा उसके साथ एंड आएगा और not only के साथ बट ऑल्सो आएगा। जैसे यहाँ क्वेश्चन फर्स्ट में आपको स्टेटमेंट है, he is both intelligent and hard working। तो इस तरह से MCQ में पूछा जा सकता है, बोथ आपको दे देगा और दूसरे में आपको फिल करना होगा, तो ध्यान रखेंगे बोथ के साथ एंड आएगा। इसके साथ एक कॉमन मिस्टेक और इसमें आ सकती है helping verb से रिलेटेड, is M R से रिलेटेड। या मोस्ट ऑफ the student ये देखते हैं कि intelligent and hard working both, तो वो प्लूरल वर्ब यूज़ कर देते हैं, आर लगा देते हैं। तो यहाँ पे आपको ध्यान में रखना है कि यहाँ पे आपको सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चलना है, ही के अकॉर्डिंग चलना है। अगर ही सिंगुलर है तो सिंगुलर वर्ब यूज़ करनी है। क्वेश्चन जैसे कि सेकंड स्टेटमेंट है, he is not only dishonest but also lazy। तो यहाँ पे आपको दो चीज़ें ध्यान में रखनी है, एक तो helping verb की मिस्टेक आ सकती है, is M R की आ सकती है, जो not only dishonest and lazy। तो यहाँ पे क्वेश्चन जो है मोस्ट ऑफ the student गलत करते हैं और प्लूरल वर्ब डाल देते हैं। तो प्लूरल नहीं डालनी है आपको, आपको सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चलना है। ही जो है सिंगुलर है तो सिंगुलर वर्ब यूज़ करेंगे, और अगर सब्जेक्ट अगर प्लूरल है तो प्लूरल वर्ब यूज़ करेंगे। और एक चीज़ का और ध्यान रखेंगे, जैसे यहाँ पर not only है तो not only के साथ बट ऑल्सो आएगा। तो इस तरह से MCQ भी आपके सॉल्व हो सकते हैं और इसके साथ अगर आपको फिलअप्स दिए जाए तो वो भी आप लोग सॉल्व कर सकते हैं। रूल नंबर सेकंड पर चलते हैं। ये कुछ कंजक्शंस के लिए, जैसे मैंने आपको लास्ट टाइम बताया था पर्टिकुलर कंजक्शंस के लिए मैं आपको रूल्स बता रही हूँ, तो ध्यान में रखेंगे आप लोग। जैसे एज वेल एज अगर आता है, अलॉन्ग विद आता है, इन एडिशन टू आता है या एक्सेप्ट आता है, तो इसको कैसे सॉल्व करें। जैसे यहाँ पे एक स्टेटमेंट है, मैं हर चीज़ को आपको एग्जाम्पल के थ्रू समझाऊंगी। जैसे Riya As well as his friends is coming today. तो यहाँ पर जो है हेल्पिंग वर्ब से रिलेटेड जो है मिस्टेक्स कर देते हैं बच्चे। यहाँ पे इज़ की जगह आर लगा देते हैं, प्लूरल लगा देते हैं, क्योंकि रिया और उसके दोस्त आज आ रहे हैं। तो यहाँ पे आपको सिंगुलर वर्ब यूज़ करनी है। यहाँ पे आपको सब्जेक्ट, जो फर्स्ट सब्जेक्ट है, फर्स्ट सब्जेक्ट कौन है, रिया, उसके अकॉर्डिंग चलना है, राइट। अगर रिया सब्जेक्ट जो है वो सिंगुलर है तो सिंगुलर यूज़ करेंगे। इसी तरह से सेकंड सेंटेंस में he along with his parents is going to market, वो अपने पेरेंट्स के साथ जा रहा है, तो ही को रेफर हो रहा है, पेरेंट्स को रेफर नहीं हो रहा। फर्स्ट सेंटेंस में भी रिया को रेफरेंस दी जा रही है, फ्रेंड्स को रेफरेंस नहीं दी जा रही। तो यहाँ as well as, along with, in addition to, तो ये सारे जो है इसमें हम फर्स्ट सब्जेक्ट को देखकर ही वर्ब का यूज़ करेंगे। इज़ जो है सिंगुलर के साथ लगाई जाती है, आर प्लूरल के साथ लगाई जाती है, वॉज जो है सिंगुलर के साथ लगाया जाता है, वर प्लूरल के साथ लगाया जाता है। तो होप ये आपको थोड़ा बहुत पता हो ऑलरेडी, नहीं पता है तो वीडियो मैंने ऑलरेडी बनाई हुई है, आप लोग डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड कर दिया, वहाँ से जाकर देख सकते हैं। इसी के साथ सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए वीडियो अगर अच्छी लग रही है तो। रूल नंबर 3 मोस्ट इंपॉर्टेंट है और यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं। ईदर और, नीदर और। ईदर के साथ हमेशा और लगता है और नीदर के साथ हमेशा नॉर लगता है। तो यहाँ पे भी आपकी बहुत सारी मिस्टेक जो है एग्जाम से पूछी जाती है। जैसे सेंटेंस 1 जो है सिट ईदर क्वाइटली और गो अवे, इस टाइप का क्वेश्चन आता है। तो इस तरह से आपको ये देखना है इसके अंदर कि जो कंजक्शंस है उनका जो प्लेस है वो कहाँ पर आएगा। अगर ये क्वेश्चन है तो अगर मैं ये क्वेश्चन या सेंटेंस की बात करूँ तो ये रॉन्ग सेंटेंस है। यहाँ पे सबसे पहले ईदर आता है, राइट, ईदर सिट क्वाइटली और गो अवे। तो इस तरह से आपको जो है रॉन्ग मिस्टेक्स यहाँ पे आइडेंटिफाई करनी है और उसको राइट तरीके से लिखना है। इस तरह से सेकंड सेंटेंस की बात करते हैं, neither Ram nor Shyam has come. तो यहाँ पे भी आपको दूसरे टाइप की मिस्टेक जो है वो कॉमन एरर जो है वो बेसिकली जो पूछी जाती है एग्जाम में वो हेल्पिंग वर्ब से रिलेटेड होती है। Helping verb is am are, has have. तो यहाँ पे नीदर का मतलब होता है नन ऑफ टू, ना तो राम आया है ना श्याम आया है, राइट। तो यहाँ पे जो मिस्टेक है हैज़ have की, तो यहाँ पे आपको हैज़ लगाना है, राइट। और neither Ram nor his friends have come, यहाँ पर हैव आएगा क्योंकि यहाँ पे हम जो वर्ब लगा रहे हैं, हेल्पिंग वर्ब लगा रहे हैं, वो नियरेस्ट सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग लगाएंगे, श्याम के अकॉर्डिंग लगाएंगे या फ्रेंड्स के अकॉर्डिंग लगाएंगे। नियरेस्ट सब्जेक्ट जो फर्स्ट सेंटेंस में अगर मैं बोलूँ, सेकंड सेंटेंस में बोलूँ, नियरेस्ट सब्जेक्ट जो है वो श्याम है जो कि सिंगुलर है, इसलिए हैज़ लगेगा। और जो थर्ड सेंटेंस है उसमें नियरेस्ट सब्जेक्ट जो है वो फ्रेंड्स है जो कि प्लूरल है, इसलिए प्लूरल वर्ब लगेगी यानी कि हैव लगेगी। तो यहाँ पे बहुत सारी मिस्टेक्स जो है कॉमन मिस्टेक्स आपसे पूछी जाती हैं, वो सारी मैंने आपको एक्सप्लेन कर दी। अगर कोई क्वेरी यहाँ पे रह जाती है, कोई क्वेश्चन अगर आपको पूछना है या कुछ चीज़ें समझ में नहीं आई हैं तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके भी पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर करूँगी। वीडियो पसंद आ रही है तो इसे अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करें ताकि उनका भी थोड़ा फ़ायदा हो जाए, क्योंकि बोर्ड एग्जाम अब नेक्स्ट इंग्लिश का ही है। रूल नंबर 4 पर चलते हैं, अनटिल अनलेस टिल। तो इस पर भी मल्टीपल क्वेश्चंस आपको अपने बोर्ड एग्जाम में देखने को मिलेंगे। इसकी भी मेरे पास एक बहुत अच्छी ट्रिक है। जो कॉमन मिस्टेक्स, यहाँ पे मैं आपको सारी चीज़ें नहीं बताऊंगी, सिर्फ कॉमन मिस्टेक्स बताऊंगी जो बेसिकली एग्जाम में पूछी जाती है। फर्स्ट सेंटेंस है until the Lights turn red no one will stop, जब तक जो लाइट है वो रेड नहीं हो जाती कोई रुकेगा नहीं। इस टाइप का जो सेंटेंस है वो आपके सामने आएगा। तो ये जो सेंटेंस है इसको आप कैसे सॉल्व करेंगे वो मैं दिखाती हूँ। यहाँ पे जो अनटिल है वो टाइम ओरिएंटेड है। यहाँ पे बेसिकली जो स्टूडेंट्स होते हैं वो अनटिल या अनलेस में से आपको फिल करने के लिए आएगा कि fill up the blanks until और अनलेस। तो जहाँ पर टाइम की बात आती है, जैसे no one will stop until the light turns red, तो यहाँ पे टाइम की बात हो रही है कि जब तक कोई रुकेगा नहीं, जब तक लाइट रेड नहीं हो जाती, तो टाइम जहाँ पर आ जाता है वहाँ अनटिल होता है। इसी तरह से unless you work hard you won't succeed, तो जब तक तुम हार्डवर्क नहीं करोगे तुम सफल नहीं हो पाओगे। तो यहाँ पे एक्शन की बात हो रही है, कुछ काम करने की बात हो रही है। तो यहाँ पे ये ध्यान रखना है कि जो अनलेस होता है वो एक्शन से रिलेटेड होता है, एक्शन ओरिएंटेड होता है, और सेंटेंस आपको बेसिकली सेंटेंस को समझना है। जहाँ पर टाइम की बात हो रही है वहाँ पे अनटिल यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे फिलअप्स की फॉर्म में आ सकते हैं, एमसीक्यू की फॉर्म में भी आ सकते हैं, किसी भी टाइप में आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 है, तो यहाँ पे क्या होता है कि हमें एक चीज़ का ध्यान रखना है कि कोई भी सेंटेंस टिल से स्टार्ट नहीं होता। अगर कोई सेंटेंस टिल से स्टार्ट है तो वहाँ पर जो है वो सेंटेंस रॉन्ग हो जाएगा। तो टिल आपको नहीं यूज़ करना, यहाँ पे टिल की जगह आएगा until. Until the train gets the signal it will not succeed. Sentence 4 में है until and unless is not followed by not. तो यहाँ से आपको एडिटिंग मिस्टेक्स भी आ सकती है क्योंकि अनटिल और अनलेस जो है अपने आप में ही नेगेटिव है। तो ऐसे क्वेश्चन आ सकते हैं कि unless the government will not take action corruption will not stop. तो यहाँ पे जो नॉट है वो नहीं आएगा क्योंकि अनलेस और अनटिल जो है अपने आप में ही नेगेटिव है। तो इसका जो राइट सेंटेंस है वो हो जाएगा नॉट को ओमिट कर देंगे, हटा देंगे वहाँ से। तो होप सारा कंजक्शंस मैंने यहाँ पे आपको अच्छे से एक्सप्लेन किया है। एक बार आर्टिकल समझ लेते हैं। आर्टिकल्स जो है बेसिकली दो टाइप के होते हैं। इनडेफिनेट आर्टिकल्स होते हैं। इनडेफिनेट आर्टिकल्स में आता है ए और एन, राइट। और जो डेफिनेट आर्टिकल्स होते हैं वो होता है दा। इसको मैं आगे एक्सप्लेन करूँगी कि डेफिनेट आर्टिकल को दा क्यों कहते हैं। अभी हम ए और एन पर चलते हैं। तो बेसिकली ए और एन का कहाँ पर यूज़ करते हैं, जहाँ पर सिंगुलर काउंटेबल नाउन हो, सिंगल हो और जिसको हम काउंट कर सकते हैं, जैसे स्टूडेंट हो गया या सॉन्ग हो गया। तो यहाँ पे आपको फिलअप्स आ सकते हैं, एमसीक्यू आ सकते हैं, I have a car, I have a pen. तो मेरे पास सिंगल है कार और काउंट भी कर सकते हैं। इसके अलावा N most of the student को पता होगा कि वॉवल साउंड से पहले यूज़ करते हैं। वॉवल्स हमारे होते हैं A E I O U, इससे पहले हम लोग एन यूज़ करते हैं। बट यहाँ पे मैं आपको ऐसे एग्जाम्पल दिखाऊंगी जो बेसिकली क्वेश्चन जो है एग्जाम में पूछे जाते हैं, जैसे कि a union, a 1 rupee note. जैसे मैं अ 1 रुपी नोट की बात करती हूँ तो स्टार्ट तो वो ओ से हो रहा है तो ये वॉवल, बट इसकी जो साउंड है वन है, व से आ रही है, तो इसलिए हम यहाँ पे एन नहीं लगाएंगे, हम यहाँ पे ए लगाएंगे। क्वेश्चन जो है यहीं से पूछे जाते हैं, राइट। जैसे अ यूरोपियन, अ यूरोपियन में भी ए ही आएगा, ठीक है।
इसके बाद a house, a forest, forest में भी आ ही आएगा, ए ही आएगा। A university, a year, a member, a history book. तो ये सारे क्वेश्चंस जो है आप अच्छे से देख लें, इसका स्क्रीनशॉट ले लें, इसको समझ लें, क्योंकि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। मैंने आपको सारे नहीं बताए हैं, मैंने आपको ऐसे सिंपल बताए हैं जो ज़्यादातर एग्जाम में पूछे जाते हैं। इसी तरह से एक्सरे मशीन, एक्सरे को जब हम प्रोनाउंस करते हैं तो अ की साउंड होती है एक्स, तो इसलिए अ की वॉवल की साउंड आ रही है तो यहाँ पे एन लगेगा। जैसे एफ, एफ ओ, एफ भी कोई वॉवल नहीं है बट इसमें जब एफ को प्रोनाउंस करते हैं तो अफ ए की साउंड आ रही है, तो यहाँ पे आपको वॉवल नहीं देखना है, यहाँ पे आपको साउंड देखना है प्रोनाउंस करके। एफ में एन लगेगा। एल, एल भी कोई एक वॉवल नहीं है बट जब हम उसको प्रोनाउंस करते हैं तो अ की साउंड आती है एल, तो इसलिए हम एन यूज़ करेंगे। An umbrella, an honest man, honest man बोलते हैं, हॉनेस्ट नहीं बोलते, तो एच जो है यहाँ पे साइलेंट होता है, जब हम इसको प्रोनाउंस करते हैं तो ऑनेस्ट बोलते हैं, तो इसलिए यहाँ पे एन लगेगा। N R, N M L A, M P, M A, M M की साउंड आ रही है। तो होप ये सारी चीज़ें आपको अच्छे से क्लियर हो रही हैं। दा पर चलते हैं। दा को हम वहाँ यूज़ करते हैं जहाँ हमें पॉइंट करना है, पॉइंट आउट करके। जैसे बहुत सारा ये वाला जो सेंटेंस आपको काफ़ी बार मिलेगा, once upon a time there lived a king, the king was very kind. तो फर्स्ट सेंटेंस में हमने एक किंग को इंट्रोड्यूस किया है, इसलिए ए लगाएंगे। सेकंड सेंटेंस में किंग को हम ऑलरेडी इंट्रोड्यूस कर चुके हैं, इसलिए दा आएगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको अच्छे से करके जाना है आपको कि फर्स्ट सेंटेंस में अ लगाएंगे, सेकंड सेंटेंस में दा लगाएंगे। इसी तरह से the man is in white shirt is my brother, जो मैन है वाइट शर्ट में वो मेरा ब्रदर है, तो हम पॉइंट करके उस पर्टिकुलर ब्रदर के बारे में बात कर रहे हैं जिसने वाइट शर्ट पहनी है, इसलिए ये डेफिनेट को पॉइंट आउट करने के लिए दा लगाया जाता है, राइट। तो दा जो है मैंने आपको पूरी लिस्ट यहाँ पे आपको दे दी है, जिससे पहले हम दा लगाते हैं, जैसे रिवर्स हो गया, गंगा यमुना जमुना, सी हो गए, डेजर्ट्स हो गए, रिलीजन्स हो गए, ओशियंस हो गए, डेट्स हो गई, कंट्री हो गई, न्यूज़पेपर हो गया। तो ये सारी जितनी भी चीज़ें हैं उससे पहले जो है दा लगाया जाता है। तो इस बात को आप ध्यान रखेंगे। होप यहाँ से आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई हों। आर्टिकल से रिलेटेड इस पूरी स्क्रीन का आप लोग प्रिंट स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, बाद में अच्छे से पढ़ सकते हैं। कोई क्वेश्चन या क्वेरी रह जाती है तो वो आप कमेंट बॉक्स से कमेंट करके पूछ सकते हैं। यहाँ पे आप इस वाली वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें जिनका एग्ज़ाम है, क्योंकि इस वीडियो से आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है। यहाँ पे मैं आपको ये बताती हूँ, once upon a time there lived a king, the king was very kind. तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे जो बच्चे हैं वो कंफ्यूज हो जाते हैं कि ए कहाँ पे आएगा, दा कहाँ पे आएगा। तो पहले आपको ए लगाना है, उसके बाद सेकंड सेंटेंस में आपको दा लगाना है। तो यहाँ पे होप वीडियो अच्छी लगे। नेक्स्ट वीडियो में प्रपोजिशन बनाऊंगी। अगर इस वीडियो में बनाती तो वीडियो कुछ ज़्यादा लंबी हो जाती, इसलिए शाम तक वो वीडियो अपलोड हो जाएगी प्रपोजिशंस की विद the tricks. तो कैसी लगी ये वीडियो जल्दी से कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए।